आप देख रहे हैं पुलिस वाला वैब नियूज महू आपके साथ हर्षता प्रधाना प्रभारी कुलदीब खत्री ने बताए कि इसके लिए टीम गठित की गई थी इस टीम में उपनरिक्षक देवेश पाल, प्रधान आरक्षक राकेश चोहान, प्रधान आरक्षक नीरज यादव, आरक्षक इतेश परिहार और आरक्षक वसीम खान के द्वारा साथ रास्ता हरी फाटक और किशन गंज नाके की सीसी टीवी कैमरे खंगाले गए जसम देखा गया कि एक और्टो रिक्षा रात करीब तीन मजे साथ रास्ते पर संदिक दवस्ता में नजर आ रही है जो किशन गंज नाके से होते हुए इंदौर की और जाते हुए दिखाए दी वक्त सीसी टीवी कैमरे और मुख्बीर की सूचना पर संदिक दौटो चालक की तलाश की तो हारी फार्टक पर आरुपी चंदन मेंडल पिता संतोष मेंडल निवासी राहुल गांधी नगर इंदौर और उमेश यादव और फिर लक्की पिता हीरा लाल निवासी पिपलिया राउ के साथ पकड़ा गया जनके कबजे से अपराद में चोरी की गई दोनों बैटरियों को बरामत कर आटो रिक्षा भी जप्त किया गया पुलिस द्वारा अने चोरियों के मामले में पोस्ताज करने में जट गई है बताया जा रहा है कि दोनों आरुपी चोरी के मामले में लिपत रहते हैं और आज़तन चोरी के अपरादी बताया जा रहा है जबकि दो दिन पूर्वित रेने तरम कैमरे की ये दूसरी सफलता पुलिस को मिली है अगले दिन हमारे पास एक रूपोर्ट आती है कि रात में मेरी बैटरी कोई निकाल के ले गया तो हमने जैसी प्रोजेक्ट में अपने कैमरे जो लगे हुए थे सहर में और आत्में अमने तलास करना चालू करें तो हमको जाई वजे एक आटो आते दिखा किसन खाटक से महू की तरह और उसको फॉलो किया उस आटो को तो वह आटो साथ नंबर पर पहुंचा साथ नंबर पहुंचके वह अंदर जाके बैटरी लेके फिर मूब हुआ यहीं वह और उसको फॉट्व को रहना किया और उसके कैम्झे हमनें सज्च करना चाली वी ऑगे लेकर इंदर तक केंच केम्झे की वह इनदर तरह गहाता थो आगए वित वहांद टरफ लाया राह उसे छेंद में सब्सक्राइब करें लगाता है उसके प्रयास करने के बाद मुक्विर सूजना पर राप्त कि वह वहां से इंदौर चला है महु की तरफ चेकिंग लाके उसको रांड अप किया गया जिससे आज दिनांग को उसको पकड़ा गया जैसे दो बैटरी चप्त की गई इसी तिरी नेत्रम से हमने अभी कुछ दिन दू दिन पहले ही सालेंसा चोरवी पकड़ा था त्रिनेत्रम प्रोजेक्ट जनता के जन्सवयोग से ही लगाया और इसकी बहुत इंपोडेंस थी और इसको जन्ता ने समझा और सबने कंट्यूइशन करके कैमरे लगा है और उसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे आ रहे हैं कि लगातार हम दो चोरी जल्दी से जल्दी हम डिटेक्ट कर पाएं उसी प्रोजेक्ट के माध्यम से और रात में हमारी जो गस् पहुंचें इससे हमको बहुत मदद मिल लएए पॉइंटों को देखने में और मॉनिटरिंग करने में इससे अपरादी करने अपराद अगर कर भी जाएगा तो वह कैमरे की नजर से बज नहीं सकता हो और उसको जल्द पकड़ने में बहुत मदद मिलती है